तो जैसा आपको पता है आपकी हर एक regular update जो है आपकी university college या हर तरह का educational content जो है मैं आपको इस channel पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ specially जब से आपका 12th class का result डिकलेर हुआ है जम्मू कश्मीर में उसके बाद में आपका CBSC का result जो है अभी declare होना बाकी है तब से continue ही आपके लिए college universities की हर एक update कहां पे आपको admission लेनी चाहिए कौन से college आपके लिए best रहेंगे इन सब के उपर में वीडियो जो है cover कर रहा हूँ आप हर एक update के लिए channel को जो है subscribe कर सकते हैं जितने भी colleges में admission जो start होने वाली है universities में admission जो start होने वाली है उनकी हर एक update notification आपको इस channel पे मिलेगी ही मिलेगी साथ में आपके लिए क्या सही college कौन सा रहेगा इन सब की suggestions जो है वो time to time इस channel पे मैं आपको देता हूँ अभी ये जो वीडियो है ये आपके जो कुछ colleges हैं उनकी admission के related बहुत सारे student के comments थे कि कब admission start होने वाली है ये उसी के ओपर discussion करेंगे उससे पहले एक और चोटे सी चीज़ बता दूँ आपका कोई भी personal question query हो आप मुझे instagram पे पूछ सकते हैं instagram का link जो है वो description में available है आप वहाँ से जाके मुझे follow करें वहाँ पे आपका कोई भी question query हो किसी course college university के related आप कुछ suggestion पूछना चाहते हो किसी course के related combination के related आप मुझे से वहाँ पे पूछ सकते हो इस वीडियो को start करते हैं वीडियो इसलिए मैं ये बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे student ने instagram पे ये चीज़ पूछी है वो बहुत ज़दा confused है कि result जो है जम्मू कश्मीर में आपको पता है 12th class का result declare हो चुका है उसके बाद college के admissions कब तक start होने वाली है यूजी के लिए undergraduate के लिए इसके उपर student को बहुत ज़दा concern है मैं आपको बता दूँ आपका CBSE का result अभी नहीं आया है हाला कि उस result के आने से पहले ही admissions start हो जाएंगी लेकिन उन student को definitely time मिलेगा मैं आपको बता दूँ अब जब आपकी admissions start होंगी उसके एक मन तक आपकी admissions जो है चलती रहेंगी प्रोसेस चलता रहेगा तो CBSE वाले students जो है वो भी easily जो है form fill कर पाएंगे अगर उससे पहले admissions जो है start होती है जो मैं expected date बताऊंगा वो जो last के आपके notification यानि जो last time आपकी admissions शुरू हुई थी उसके basis पे बताऊंगा सबसे पहले आपको यहाँ एक notice देख रहा है अभी इस पे आप देख रहे होंगे कि आपकी जो notification की date out हुई थी last time तो जम्मू इन्वस्टी में आपको B.L.L.B. B.B.A. और B.C.O.M. honors मिलेगा तीनों आपको दिख रहे हैं सीरियल नंबर में तो इनकी admission जो है last time आपकी August से शुरू हो चुकी थी ठीक है August 10 से इस बार यह admission जो है आपकी July में होगी मैंने आलरेड़ी एक वीडियो में यह बताया था कि इस बार जो admission है वो July में होगी यह July 20 से पहले पहले या फिर उसके बाद में भी आपको देखने को मिल सकता है ऐसा notification ठीक है लेकिन यह जम्मू इन्वस्टी का मैंने बोला Cluster University की last time admission आपकी July को ही शुरू हो चुकी थी ठीक है July एंड में शुरू हो चुकी थी वो notification भी मेरे पास में है वो जो हुआ है वो आपकी शुरू हो चुकी थी आलमोस्ट 30 जुलाई को वो जो है start हो चुकी थी इस बार वो admission है वो आपको 20 ये 20 से पहले स्टार्ट हो जाएगी ऐसा हो सकता है ठीक है तो expected dates जो मैं बता रहा हूँ Cluster University के सभी college जैसे M.A.M. आओ गया आपका science college हो गया जीजी हम science college हो गया parade college, कांधी नगर college, commerce college ये सारे college जो है इनकी admission जो है आपको 20 जुलाई या फिर उसके बाद से देखने को मिल सकती है जल्दी ही वी दिना week ठीक है तो ये आपकी अभी तक है expected date मैंने जो है आपको बताएगा अब मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ अगर आपने पूरी वीडियो देखिया तो ये आप जान लें उनको भी जोइन कर लें लिंक जो है सभी description में है हर एक update और information के लिए चैनल के साथ आप जूड़ रहें Thank you करने के साथ बतान के साथ जो है रहें कर दो है